तो बिना किसी इंट्रो के वीडियो को शुरू करते हैं और सीधा मेन मुद्दे की बात करते हैं कि क्या आपको godaddy से डोमेन खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए। तो पहले मैं godaddy की बात कर दूं कि ये कितनी पुरानी कंपनी है। तो अगर आप जो है विकिपीडिया पे जाओ के देखो तो आपको ये पता चल जाएगा कि अराउंड ट्वेंटी ईयर्स पुरानी कंपनी है godaddy, और ये जो है वो बहुत ही ट्रस्टेड एक कंपनी है। आप जो है वो किसी आपको जो है वो एज इसकी दुकान नहीं मिलेगी, फिजिकल स्टोर इसका नहीं है godaddy का, ये फुल्ली जो है वो ऑनलाइन बिजनेस है। इसकी जो ऑफिसेज हैं वो ज़रूर ऑफलाइन में हैं, लेकिन आपकी जो भी इनकी जो है वो परचेज होती है या फिर जो भी जो है ट्रांजैक्शंस होती है वो सभी कुछ ऑनलाइन है। तो क्या godaddy से जो है वो वेबसाइट लेना, डोमेन लेना, खरीदना अच्छी बात होगी या फिर नहीं होगी? बहुत सारे जो है वो आपने ब्लॉगिंग के वीडियोस देखे होंगे जिसमें जो आपसे कहा जा रहा होगा कि आप जो है वो होस्टिंगर से खरीद लो या फिर नेमचीप से ले लो और इन सभी से ले लो। तो क्या godaddy एक ट्रस्टेड वेबसाइट है, ट्रस्टेड प्लेस है जहाँ से आप खरीद सकते हो? तो जी हाँ, मैं godaddy से जो है मैंने खुद जो है वो चार से पाँच जो है वो डोमेन्स परचेज किए हुए हैं और जो सक्सेस जो वेबसाइट्स हैं वो बहुत ही सक्सेसफुली रन करती है। और इस पर जो आप domains पे है उस पर आप ईमेल्स ये सभी भी ले सकते हो, लेकिन ईमेल जो है वो थोड़ी महंगी पड़ जाती है। और इसके साथ साथ यहाँ पे आप सब डोमेन्स भी बनवा सकते बना सकते हो और वो भी जो है वो अच्छी खासी वर्क करती हैं। आप चाहे ब्लॉगर में काम कर रहे हो या फिर वर्डप्रेस में काम कर रहे हो, दोनों जगह ये जो है वो फुल्ली कंपैक्टेबल है और ये काम करती है। हालांकि मेरी जो वेबसाइट्स है वो ज़्यादा जो है वो ब्लॉगर में चलती हैं और जो ब्लॉगर में है वो भी बहुत अच्छे से काम करती है। तो आ, मेरे लिए जो है वो मैंने जो है वो पास्ट टू ईयर से जो है इस पर मैं काम कर रहा हूँ और अभी जो है वो मेरी godaddy से बहुत ही अच्छी जो है वो एक कोऑर्डिनेशन बनी हुई है। एक बार क्या हुआ था, मैं अपने इशू बताता हूँ कि इनकी जो कस्टमर सपोर्ट सर्विस है वो भी बहुत अच्छी है। एक बार क्या हुआ था कि मैंने जो है वो अपना जिस लिंक जो ईमेल एड्रेस होती है और उस वो मैं ईमेल एड्रेस भूल गया था कि किस ईमेल एड्रेस से मैंने परचेज़ किया था और मुझे जो है वो सब डोमेन बनाना था। तो मैंने जो है वो कॉल किया तो लगभग आधे घंटे से पैंतालीस मिनट जो है वो उन, उनकी जो कस्टमर सर्विस थे उन्होंने मुझे कोऑर्डिनेट किया, सपोर्ट किया और आ, मेरी जो प्रॉब्लम थी वो रिजॉल्व की। उन्होंने ये ये बताया कि आपका जो है वो ईमेल मैच नहीं कर रहा है। फिर मुझे मुझे एहसास हुआ क्योंकि मेरी दो चार ईमेल है, आप जानते हो अगर ब्लॉगिंग फील्ड से जुड़े हो तो आपके पास जो है वो तीन चार ईमेल मिनिमम होनी चाहिए। ओके, मोबाइल नंबर एक भी रहे तो चल जाएगा, लेकिन ये सभी चीज़ें जो है वो कुछ ज़्यादा होनी पड़ती है क्योंकि ट्रांजैक्शन आपकी अलग अलग जो है वो कंपनीज़ में रहती हैं, तो इस वजह से पेपाल ये सभी को भी लेकर तो आ, मेरी जो है वो कस्टमर सपोर्ट सर्विस थी बहुत ही अच्छी थी। देखिए थोड़ी सी प्राइसिंग की डिटेल्स ज़रूर, प्राइसिंग की जो फ्लक्चुएशन है वो ज़रूर आ जाती है। कुछ जगह जो है जैसे होस्टिंगर में कुछ डोमेन्स की जो जो टीएलडी है वो सस्ती पड़ती हैं, यहाँ पे जो है वो कुछ महंगी पड़ती हैं, लेकिन उससे आपको जो उतना ज़्यादा जो है वो अंतर नहीं आने वाला है। godaddy हंड्रेड परसेंट आप यहाँ पे एक ट्रस्टेड वेबसाइट है, यहाँ पे आप खरीद सकते हो। अगर आपके मन में कोई भी डाउट आ रही होगी कि यहाँ पे मुझे जो है वो बहुत ही महंगा मिल रहा है, मैं यहाँ से लूँ या नहीं लूँ, मीन्स आगे जो है वो फ्यूचर में कुछ अगर मेरी वेबसाइट अच्छी खासी रैंक कर जाती है तो क्या ये कुछ ज़्यादा जो है वो डिमांड तो नहीं करेंगे या फिर ब्लॉक करने जैसी बात है, तो ऐसी कुछ भी जो है वो थ्रेटनिंग आपको नहीं मिलने वाली है और आप जो है वो हंड्रेड परसेंट जो है वो godaddy के साथ जा सकते हो।
मेरी खुद जो है वो चार से पाँच वेबसाइट्स हैं और वो सक्सेसफुली रन कर रही हैं, तो मैंने मुझे जो है वो अच्छा खासा एक्सपीरियंस है जिससे मैं आप सभी को बता सकता हूँ। सो आई होप कि आपके जो है वो डाउट हो गई कि क्या godaddy एक ट्रस्टेड वेबसाइट है जहाँ से डोमेन खरीद सकता हूँ या नहीं खरीद सकता हूँ। हंड्रेड परसेंट आप खरीद सकते हो। और एक बात मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप मीन्स जो भी जो है वो टॉप लेवल की वेबसाइट्स हैं जैसे कि गूगल डोमेन हो गई, नेमचीप हो गई और ब्लू होस्ट, तो ये सभी जो ब्लू होस्ट की तो खैर खैर होस्टिंग आती है, लेकिन इन सभी से जो है वो अगर आपके कहीं प्राइस की फ्लक्चुएशन आती है, मीन्स अगर आपके चार सौ पाँच सौ तक का जो है वो अंतर आ जाता है, तो जहाँ पैसे कम लग रहे हो आप वहाँ से ले लो, क्योंकि डोमेन इसमें जो है वो कोई भी इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। जब होस्टिंग की बात आती है, ओके, तो होस्टिंग में जो है वो आपको बहुत ही ज़्यादा सोच समझ के लेना चाहिए। गूगल की होस्टिंग जो है वो बहुत महंगी है, लेकिन ठीक है क्योंकि गूगल आप खुद जान रहे हो कि गूगल इतनी बड़ी सर्वर है तो इसका जो है वो होस्टिंग भी अच्छी ही होगी। लेकिन साइट ग्राउंड की जो है वो प्राइसेस बहुत महंगी है, लेकिन साइट ग्राउंड की जो है वो शेयर्ड होस्टिंग भी जो है वो आपकी इसकी क्लाउड होस्टिंग के कंपैरिजन में कुछ कुछ आ जाती है। लेकिन अगर आप सिर्फ डोमेन की बात करो तो डोमेन के लिए जो है वो गूगल, गूगल डोमेन बेस्ट है और गूगल डोमेन, godaddy, godaddy या फिर होस्टिंगर, नेमचीप, इन सभी में से कोई भी आप जा सकते हो। और godaddy का मैं खुद पर्सनली यूज कर रहा हूँ, लेकिन मैं वेबसाइट्स इसलिए नहीं रिवील करता हूँ क्योंकि पहले जो है वो बहुत बार जो है वो पहले मैं जो मेरी दूसरी यूट्यूब की चैनल थी उस पर मैं, मैं मैंने बता दिया था, तो फिर वहाँ पे जो है वो आप जानते हो कि हेटर्स कैसे जो है वो वहाँ पे कर देते हैं, तो उस वजह से अब मैं रिवील करना सही नहीं समझता हूँ। वेबसाइट अच्छी रैंक कर रही है, ऑर्गेनिक ग्रोथ हो रही है, सब कुछ अच्छा चल रहा है, बस मैं अपने अपना एक्सपीरियंस बता दिया। और thanks for watching the video and have a good day.